नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एजुकेशन केट 6 में चर्चा होगी जहारकंट की नौक्रियों की दोस्तो कल गुरुवार देर बैठक होई है हमन सोरें जी की सरकार की अधिश्ता में एक प्रोजेक्ट भवन में दोस्तो ये कैबिनेट की बैठक होई है और क्या समिक्षा किया गया है यहाँ पे किसके बारे में चर्चा होई है तो जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है ये खबर यह मैं उनकी बात करूँगा जहारकंट की युवाओं को सरकारी नोक्री मिल सकेगी और जो चात्र जहारकंट से दसवी या बारहवी पास किये है उनको यहाँ पे प्रात्मिक्ता मिलेगी तो सबसे बड़ी खबर है यहाँ पर लेकिन उससे भी अच्छी खबर यह है कि जहारकंट SSC कि नियामोली में कुछ बदलाव किये है वो क्या बदलाव है इस वीडियो के माद्यम से हम जानेंगे आप इस वीडियो को अंदक देखिए और हाँ जो भी मेरे भाई बंदू चैनल पे नए है उनसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल पे जाए तो चैनल के इस रेट कलर के भटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे साथी साथ बेल आइकन को दबा ले ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माद्यम से आपको जाता रहे दोस्तो बेल आइकन जरूर दबाले जीगा नहीं तो कोई भी नोटिफिकेशन आप तक नई पहुँच पाएगा अगर आप बिहार की परिक्षाओं की त्यारी कर रहे तो आप हमारा चैनल वाइटी एजुकेशन भी सबस्क्राइब कर सकते हैं जहां पर आपको रोज प्रैक्टिस सेट कराए जा रहे हैं साथ ही साथ टेलीक्राम के क्यूजेश भी आपको दिये जा रहे हैं तो जोईन कीजिए आज ही वाइटी एजुकेशन को दोस्तो अब खबरों पे आते हैं और खबरों पे आने से पहले मैं आपको थोड़ा सा जानकरी यहां पे जॉब अपडेट दिना चाहता हूँ कि जारकंड में यूवाओं को सरकारी नोकरी अब प्राथमिक्ता मिलने जा रही है ये किन छात्रों के लिए बात हो रही है तो ये उन छात्रों की बात हो रही जो कि यहां से दसवी बारावी जारकंड के बोर्ट से किये हैं यानि कि जो दसवी और बारावी जारकंड है तो नोकरी आपको मिलेगी और ये जारकंड SSC लेगा अब तक की एक परिक्षा में आपको इसका फायदा मिलने जा रहा है आपको इसके बारे हम बताना चाहेंगे दोस्तों कि प्रारंबिक परिक्षा की जो विवस्था थी पहले अब उसको खतम करने की बात की जा रही है यानि कि जी हां जारकंड SSC में अगर आप एक्जाम देते होंगे तो आपका जो PT होता था उसके भी marks आपको जोड़कर means के साथ marks को जोड़कर और final आपका merit दिया जाता था और तीसरा phase भी होता था उसमें तो तीन phase में आपके इसके एक्जाम होते थे तो आप इसके means और third phase का एक्जाम है तो आप दे सकते हैं उसी की चर्चा की गई है यहां पर दोस्तों इस वीडियो के माद्यम से आपको सारी जनकरी देने जा रहे हैं तो यहां पर दोस्तों क्या संसोधन हुआ यह बाते यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी जियां 2021 के गटन के प्रस्ताव पर मोहर लग गई है और इसके तहट अब राजी सेवा के अभ्यारतियों को जहरकंट की स्थानिये रिती रिवाज भाषा परिवेश का ग्यान होना अनिवार कर दिया गया है तो दूसरा बड़ा बदलाव है यहां पर कि भासा को लेकर और जहरकंट के रिती रिवाज को लेकर यह एक विसे भी आपको इंक्लूड रहेगा उस पापके एक्जामनेशन में जहां पर उसको पास करना जुरूरी है यानि कि क्वालिफाइड होना आपको जो रहे है तभी आप मेंस के लिए जा सकेंगे अगले चरण में दोस्तों मैट्रिक इस तरिये परिक्षा संचालन नियामली के अंदरगर अभ्यारतियों को निवन्तम सेक्षिन आहरता में संसुदन करते हुए यह तैय किया गया है कि अब अभ्यारतियों को जारकंड में अवस्थित जितने भी मानिता प्राप्ति सेक्षिन संस्थान है उन में से निवनितम मैट्रिक या फिर दसवी जो कक्षा होती है उत्रिन होना जरूरी है यानि कि वही छात्र बाविदन करेगा जो कि यहां से मैट्रिक किया रहेगा जारकंट के लिए दोस्तों लेकिन यह प्रवधान जारकंट की अरक्षन निती में आने वाले अभ्यारतियों और अनुकंपा के मामले में सिथिल रहेगा जिनके फादर अगर यहां पर जॉब कर रही है और उनके डित के बाद उनको यह नौकरी मिल सकेगी अनुकंपा के अधर पर तो उसके लिए सिथिल रहेगा जैसा की नियामली चल रहा है इसका मतलब है यदि जारकंट के अरक्षित स्रेनी का कोई भी अभ्यारति अन्यत्र से भी मैट्रिक पास्त किया हो तो वो परिक्षाम से वंचित नहीं रहेगा तो ये एक अपडेट है दोस्तों और पहले किवल मैट्रिक यह दस्वी में उत्रिन होना जरूरी था लेकिन अब राजी में इस्थित मानिता प्राप्त सेक्षिन संस्थान से मैट्रिक दस्वी पास होना तो जरूरी हो गही और ऐसा इस्थानी युवाओं को वरियता देन नयूक्ति नयामली के लिए किया गया है दोस्तों अब देखें यहां पे जो बात हो रही है दोस्तों इसके बारे में चर्चा करते हैं कि जो कैबिनेट और उसके क्रमिक विभाग की प्रधान सची जो बंदना दादले हैं उनकी फैसलों की जनकारी देते हुए बताया कि प क्वालिफाइंग होगा अब कर्मिक जो है विभाग की ओर से पांचो परिक्षा संचार नियामली की तहट इसना तक तरिये सेवाओं के लिए भी प्रारमिक परिक्षा को समाप्त करने जा रही है और किवल एक चेरण में मुख्य परिक्षा हो लेने का यहाँ पर प्रसदान रखा गया है दोस्तो अब देखे जो नियामली बन क्या है न यहाँ पर आपको दिखला देना चाहता हूं में यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो जाएगा पहला पत्र है यहाँ पर की भाषा ग्यान में के अंत्रगत हिंदी अंग्रेजी में क्वालिफाइंग मांक्स लाना ह होता था इसमें संसुधन किया गया है यह पहला पत्र है जो की नियामली में आपको बदला गया है अब जो उत्रिन होने वाले जो छात्रों के हिंदी अंग्रेजी भाषा में प्राप्त अंकों को जोड़कर 30 अगर आते हैं मतलब कि 100 में 30 लेकर आते हैं तो आप यहाँ पर पास हो जाएंगे ठीक है यानि कि क्वालिफाइड हो जाएंगे आपको अगले पेपर यानि कि दूसरे पत्र के लिए यहाँ पे चिनित कर लिया जाएगा जो चिनित छेत्रे जन जाती हैं दूसरा पत्र में चिनित छेत्रे जन जाती हैं और भाषा में 30% अंक प्राप्त क करना उनके लिए अब अनिवार हो गया है तो दूसरा प्रपत्र में यानि कि आपका जो लोकल लेंग्वेज हैं वहां का जो भी जन जाती भासा होता है उसमें आपको 30% लाकर क्वालिफाई होना पड़ेगा यह दूसरा प्रवाधान रखा गया है अब दोस्तों तीसरा प्र सब्लाइब जो अब रही बात की मेगा सूची कैसे वनेगी यहां पर इसको जोड़कर आपmi देखा जाए क्टफ के तो एक यही परिक्षया पास करनेए होगी वह भी मेंस का बाकि जो पहला परपत्र है दूसरा परपत्र है यहां पर आपको पास करना है क्वालिफाई होकर और उसका जो मास जोड़कर आपको तीसरे में मतलब भेज देगा मैंस के लिए भेज दिया जाएगा तो यह एक अपडेट है दोस्तों यहां से जो कि यहां पर कुछ प्रवधान रखे गया है जिया 27 प्रवधान पर मोहर लगी है और सबसे इंपॉर्डेंट तो यहां पर मैंने आपको बता दिया है जो कि वंदना दादले हैं जो कि मंत्री यहां की सचीव है केरमेट सचीव है इनकी जो नियुक्ति नियामली है उसको आगे लेकर आये गया चंजातिये छेतरिये भासा के लिए 12 भासाइं को निधायत किया गया है जिसमें कि 30% अंक लाना जरूरी होगा पेपर 3 में आपको समाने ग्यान से होगा लेकिन इसमें आपको क्वालिफाइंग करना को 30% लाक है अगर 100-100 नंबर का पेपर होता है तो और फिर पेपर 3 के ल अपकमिंग वेकेंसी कब तक आएगी तो जारकंड सरकार इस पे भी जो नियामली है इसको लागू कर दीगे इस पे मुहर लग चुका है अब जल्द ही इसको रिगार्डिंग एक नया अपडेट आने वाला है दोस्तो गिया और वो अपडेट आपके हो सकता है कि अक्टू पड़ सकते हैं जहां से आपको यह सारी चीह मिल जाएंगी अपडेट आपको और ऐसा करने से जारकंड के युवाओं को ही अधिक सदिक रोजगार देना संभव हो सकेगा इसलिए कि नौकरियों में जारकंड से ही जो चात्र मैट्रिक के एंटर पास करते हैं उनको यहां पर नौकरियों में पाटिसिपेट करना और कंपेटिशन अधर इस्टेट के लाकर यहां पर एक परिक्षा को लेकर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंड बॉक्स में कमेंड करके पूछ सकते हैं यहां इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट है आपको जरूर दिया ज नए नुक्ति के नए अपडेट के साथ आप लोग के साथ दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए ठेक केर ध्यान रखीगा अपना और अपने परिवार का